हेलो व्यूवर्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फूड एंड फिटनेस मैं हूँ कीरन आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे हरे बदाम खाने के फाइदों के बारे में क्या फोलीक एसिड से बरपूर होते हैं हरे बदाम जाने इसके फाइदे वीडियो शुरू करने से पहले करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब के साथ एक गंटी है जिसे प्रेस करें ताकि कोई भी इंपोर्टेंट वीडियो मिस नहो तो फ्रेंड्स सूखे बदाम की तरह हरे बदाम भी पोशक ततों से बरपूर होते हैं ये एंटी ओक्सिडेंट वे विटामिन और खनिच ततों से बरपूर होते हैं जाने हरे बदाम खाने के पांच फाइदे नमबर एक हरे बदाम में फाइबर की मत्रा अधिक होती है कब्च की समस्या में रहा देते हैं यह पाचन भी अच्छा रखते हैं नमबर दो फोलिक एसिड से बरपूर होने के कारण गर्बवती मैलाओं के लिए हरे बदाम फाइदे मन हैं हरे बदाम खाने से बच्चे के मस्तिश का विकास अच्छे से होता है नमबर तीन विटामिन खनीज और पोशक ततों से बरपूर हरे बदाम बालों को मजबूती देते हैं इससे बाल काले वे घने रहते हैं नमबर चार, विटामिन E अस्थमा के खत्रे को कम करता है, हरे बदाम में विटामिन E बरपूर मात्रा में होता है, जो अस्थमा में फाइदे मद है नमबर पांच, हरे बदाम में पोटेशियम परचूर मात्रा में होता है, जो किट्नी रोगियों के लिए फाइदे मद है चैनल को विजिट करना ना भूले इसका लिंक दिस्क्रिप्शन बोक्स में आपको मिल जाएगा आज की इंफर्मेशन के अच्छी लगी हो तो कमेंट करके बताना मत भूलना और मेरे वीडियो को करना है धेर सारा लाइक और शेयर और मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब ओक और मेरे बाएगे अरू भूले लगी हो दोने जाएगा!